नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। एक्सेल से related tips, tricks and details में आपको पूरा समझाया जाएगा। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया कि Protect Sheet आज हम सीखेंगे। आज का हमारा टॉपिक है Protect Sheet और edit ranges, allow edit ranges. तो आप ये देख रहे हो मेन्यू बार पे आप जाओगे अगर तो यहाँ पर आपको रिव्यू का ऑप्शन दिखेगा और रिव्यू में ये दो ऑप्शन है, Protect Sheet और Allow edit ranges. तो सबसे पहले मैं आपको डिफरेंस बता दूँ क्या होता है। Protect Sheet अगर आप लगाओगे तो उसमें आप एक पासवर्ड डालोगे, तो उस पासवर्ड के थ्रू आप जब भी यहाँ पर, अ, पासवर्ड जब लगा दोगे तो जब भी कभी आप एडिट करने को सोचोगे तो वो एडिट नहीं होगा। जैसे कि अभी यहाँ पर देख रहे हो कुछ भी एडिट हो सकता है, ठीक है ना। तो वो आपकी पूरी की पूरी शीट लॉक हो जाएगी और आप वो लॉक करके कोई भी बंदा उसको छेड़ नहीं सकता। मान लो आपने इस पर काम किया और आपने अगर आगे इस फाइल को कहीं शेयर करी तो जब तक वो उसमें पासवर्ड नहीं डालेगा जो आपने डाला है तो वो इसको एडिट या चेंज नहीं कर पाएगा। तो इसी के साथ हमारे पास एक अगला ऑप्शन होता है allow edit ranges. Let suppose कि आपने इस पूरी शीट को लॉक कर दिया, मतलब आपने पूरी शीट लॉक कर दी, ठीक है, और आप चाहते हो कि वो बंदा इस पूरी शीट में सिर्फ मान लो कि ये जोन और जो सैलरी वाला जो रेंज है, मान लो डी और ई वाला जो रेंज है, सिर्फ इस रेंज को छेड़ सके या एडिट कर सके, बाकी पूरे पूरे के पूरे शीट में जो भी बाकी कॉलम या रोज़ हैं जो ये हमारे पास हैं ये सब, इनको वो कुछ चेंज ना कर पाए, वहाँ पासवर्ड प्रोटेक्टेड रहे और वो बिल्कुल भी चेंज ना कर पाए। तो इसके लिए हमें इसका एक अलग पासवर्ड देना पड़ेगा और शीट के लिए हमें एक अलग पासवर्ड देना पड़ेगा। तो अब आइए हम स्टार्ट करते हैं कैसे होता है ये। तो सबसे पहले आपको अगर इस सेल को, अ, Allow edit ranges पे जाके आपको एक पासवर्ड जनरेट करना पड़ेगा। जनरेट मतलब आपको खुद से टाइप करना पड़ेगा। तो आपने पहले ये सेलेक्ट कर लिया पूरा, फिर Allow edit ranges पे क्लिक किया, तो फिर उसके बाद ये न्यू का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आ गया टाइटल रेंज वन। तो ये जो रेंज सेल है नीचे वाला रेफर टू सेल्स, तो आप इसको इस रेंज को यहाँ पर सिलेक्ट कर लो और रेंज पासवर्ड में डाल दो कुछ भी, जैसे कि मैं अभी यहाँ पर वन टू थ्री डाल रहा हूँ, ठीक है, ओके कर दो। फिर यहाँ पर री एंटर पासवर्ड मांगेगा, वन टू थ्री कर दो, ओके कर दो, ठीक है जी, अप्लाई और ओके कर दो, हो गया। अब इसी के साथ साथ मैं Protect Sheet में भी लगाऊंगा पासवर्ड, कि मेरी पूरी की पूरी शीट में भी पासवर्ड लगेगा। यहाँ मैंने पासवर्ड डाल दिया ए बी सी, ओके किया, फिर से री एंटर मांग रहा है ये पासवर्ड को, ए ए बी और सी, मैंने यहाँ पर भी ये पासवर्ड बना के रख दिया। और मेरी क्या हुई, पूरी शीट भी एडिट पासवर्ड Protected हो गई और ये जो रेंज है स्पेशल ये भी पासवर्ड Protected हो गया। मगर देखो जैसे कि मैं यहाँ यहाँ पर the cell और chart you are trying to change is an protected sheet, protected sheet, तो यहाँ पर आप कुछ भी चेंज नहीं कर सकते। इसी प्रकार से अगर आप यहाँ जाओगे तो यहाँ भी आपको ये पासवर्ड मांगेगा, ठीक है। तो ये दोनों के लिए आपको पासवर्ड चाहिए, लेकिन आपने यहाँ पर जो पासवर्ड दिया है ये आप चाहते हो कि कोई बंदा जिसको आप फाइल शेयर कर रहे हो वो एडिट कर सके, तो आप सिर्फ इस रेंज का पासवर्ड उसको बता दोगे, इस पूरी शीट का पासवर्ड नहीं बताओगे, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे होता है ये काम। जैसे कि मान लो मैंने अभी सेव कर दिया, अब अगर आप यहाँ पासवर्ड डालोगे तो कुछ भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अगर जैसे यहाँ यहाँ पर डबल क्लिक करोगे, चेंज करने की कोशिश करोगे, तो यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है। तो यहाँ पर आपने जो अलाउ edit ranges जब सेलेक्ट किया था, वहाँ पर आपने जो पासवर्ड चूज़ किया था, जैसे कि मैंने वन टू थ्री चूज़ किया था, एंटर मारूंगा तो ये अब यहाँ पर देखो एडिट एडिटेबल ऑप्शन में खुल गया। जैसे साउथ को अगर मैं इसको नॉर्थ कर दूँ, नॉर्थ हो गया, सैलरी को मैं अस्सी हज़ार कर दूँ तो अस्सी हज़ार हो गया। जैसे कि अभी मैंने आठ हज़ार कर दिया, मैं इसको अस्सी हज़ार कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ इसको सेव कर देता हूँ। अभी मैं इस फाइल को बंद कर देता हूँ फिर से, और अगर मैं इस फाइल को दोबारा ओपन करूँगा, जैसे कि मैंने यहाँ से दोबारा ओपन कर ली इस फाइल को, तो अभी देखो दोबारा से ये शीट मांग रहा है, पासवर्ड मांग रहा है। तो ये हो गया अलाउ edit ranges का पासवर्ड, कि मतलब इस रेंज के लिए मैंने स्पेसिफिकली पासवर्ड दे दिया। और अगर मेरे को इस सेल में पासवर्ड तो मुझे यहाँ पर ओके करूँगा, नहीं हो रहा है ऐसे, तो मैं रिव्यू में जाऊँगा, अनप्रोटेक्ट शीट करूँगा। अब अगर ये पासवर्ड मुझे पता है ए बी सी, मैंने एंटर किया, तो अब मैं इस पूरे शीट में कहीं पर भी इसको चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। तो आप I am hoping कि आपको ये फॉर्मूला समझ आया होगा, ये ऑप्शन समझ आया होगा, और इसका यूज़ यही है कि आप अपनी पूरी शीट को प्रोटेक्ट करें। लेकिन आप अगर चाहते हो कुछ रेंजेस को आप प्रोटेक्ट तो करो, लेकिन साथ में सिर्फ खाली उस रेंज पे अगर कोई एडिट करना चाहता है तो उसका आप पासवर्ड उसके साथ शेयर कर सकते हो। तो I am hoping कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ये टॉपिक समझ आया होगा, पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ जितना से ज़्यादा हो सके उनको बोलें कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी ग्रोथ में मदद करें। Thank you so much.